So hey what's up guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं आप WAMR apps को किस तरह से यूज कर सकते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को WAMR apps के बारे में इस video में ए टू जेड प्रोसेस बताने वाला हूं। गाइज आप लोगों को इस वीडियो को बिना भी स्किप किए हुए देखना पड़ेगा। दोस्तों आप इस वीडियो को अगर आप एक बार देख लेते हो तो आपको यूट्यूब पर एक भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ इस वीडियो को एक बार फुल वॉच कर लीजिए, उसके बाद आपको यूट्यूब पर एक भी वीडियो क्लिक करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज इसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा और WAMR apps को आपको डाउनलोड कर लेना होगा। अगर आप पहले से डाउनलोड किए हुए हैं तो आपको एक बार प्ले स्टोर में जाके चेकआउट कर लेना होगा। यहाँ पर आपको अपडेट भी देना पड़ेगा। अगर आपका अपडेट नहीं है तो शायद ये वर्क ना करे, इसीलिए आप लोग एक बार अपडेट भी कर लेना खुद से। डाउनलोड या फिर अपडेट करने के बाद आपको एक बार इसे ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ अलाउ वगैरह का सिस्टम देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको अलाउ वगैरह कर देना है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ अलाउ आप किस तरह से कर सकते हो, क्योंकि बहुत लोगों को प्रॉब्लम होता है अलाउ करने में भी। तो चलिए अलाउ करने का सिस्टम हम देख लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर आपको एक्सेप्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जस्ट लाइक एरो का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर आपको फिर से क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप जिस भी ऐप्स का मैसेज को रिकवर करना चाहते हो वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद फिर से आपको दोबारा से एरो पर क्लिक करना है। इसी तरह से लगभग आपको दो या तीन बार आपको एरो पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको सेकेंड लास्ट पॉइंट में कुछ इस तरह का सेटअप करके ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको इनेबल पर क्लिक करके अलाउ वगैरह कर देना है। यहाँ पर अलाउ करने के बाद आपको फर्स्ट में एक ऑटो स्टार्ट करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बहुत लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम आती है, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, दो या तीन से आइकन को आपको अलाउ कर देना। उसके बाद आपको फिर से एक बार रिफ्रेश करके WAMR apps को ओपन कर लेना। यहाँ पर अगर आप WAMR apps को दोबारा से ओपन करेंगे तो इजीली आपका WAMR apps open हो जाएगा। दोस्तों इस ऐप्स का मेन पॉइंट यहाँ से स्टार्ट होता है। यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं तो लगभग आप इस ऐप को चलाना सीख जाएंगे। उसके बाद डिलीट किया हुआ social media like video, photo, message वगैरह आप इजीली रिकवर कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे एक सेलेक्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल सेलेक्ट कर लेना, आप जो भी मोबाइल को यूज करते हो। उसके बाद फर्स्ट में आपको रीस्टार्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप ध्यान से समझिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले सब ऐप्स का ऑटो स्टार्ट आपको ऑन कर लेना है। अगर आपका ऑन है तो आप किसी एक को ऑफ कर दीजिए। अगर आप इस तरह से कर लेते हैं तो आप ये प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ करके दिखा रहा हूँ, तो आपको इस तरह से एक बार ट्राई कर लेना है। अगर आपका नहीं होगा तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपका इस प्रॉब्लम को अगला वीडियो में आपको मैं ज़रूर सॉल्व करके आप लोगों को बता दूंगा। गाइज यहाँ पर मैं आप लोगों को हर एक प्रॉब्लम को किस तरह से आप सॉल्व कर सकते हो ये मैं आप लोगों को बता दिया। अब चलिए हम लोग बात करते हैं कि आप वार्म ऐप्स को किस तरह से यूज कर सकते हो, आप किस तरह से मैसेज को रिकवर कर सकते हो। फ्रेंड यहाँ पर मैं प्रूफ करने के लिए दो फ़ोन ले लिया हूँ ताकि मैं फर्स्ट फ़ोन से जब मैसेज को डिलीट करूँ तो सेकेंड फ़ोन में मैं आपको वार्म ऐप्स के थ्रू रिकवर करके आप लोगों को दिखा सकूँ, ताकि आप लोग भी इस तरह से इस ऐप्स को यूज कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मैं फर्स्ट वाला फ़ोन से मैसेज कर रहा हूँ। अभी ये सारा मैसेज को मैं डिलीट करता हूँ। उसके बाद मैं आपको सेकंड फ़ोन में दिखाता हूँ कि आप इस मैसेज को किस तरह से रिकवर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं ये सब मैसेज को डिलीट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर डिलीट एवरीवन कर चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए गाइज, मैं यहाँ पर फर्स्ट वाला फ़ोन नहीं सेकंड वाला फ़ोन को ओपन करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैसेज रिकवर हुआ या नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हो वार्म ऐप्स के थ्रू यहाँ पर मेरा नोटिफिकेशन आ चुका है कि आप ये मैसेज को डिलीट कर दिया गया, यानी कि फर्स्ट वाला फ़ोन से इस मैसेज को डिलीट कर दिया गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं वार्म ऐप्स को ओपन करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो गाइज मेरा ये वाला मैसेज जो मैं फर्स्ट फ़ोन से किया था वो मेरा रिकवर हो चुका है। यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर देखिए मेरा हर एक मैसेज यहाँ पर मेरा ओपन हो रहा है, यानी कि वार्म ऐप्स के थ्रू मेरा मैसेज रिकवर हो चुका है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट वाला फ़ोन से मैं मैसेज को नहीं बल्कि अब की बार फ़ोटो को रिकवर करने आप लोगों को सिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट वाला फ़ोन से मैं एक फ़ोटो अपलोड किया हूँ। उसके बाद मैं इस फ़ोटो को डिलीट करता हूँ, डिलीट एवरीवन कर देता हूँ। उसके बाद आप देखना कि मैं फ़ोटो भी आप लोगों को रिकवर करना आप लोगों को सिखा दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों मैं फ़ोटो को डिलीट कर चुका हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों के सामने वार्म ऐप्स को ओपन करता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, देखिए मेरा एक फ़ोटो भी रिकवर हो चुका है। तो आप इसी तरह से आप किसी भी फ़ोटो वीडियो वगैरह आप डिलीट किया हुआ आप वार्म ऐप्स के थ्रू रिकवर कर सकते हो। अब जैसे ही फर्स्ट फ़ोन से डिलीट कर दोगे तो आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा वार्म ऐप्स के थ्रू आपका फ़ोटो रिकवर हो चुका है। तो गाइज अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है, अगर आपको और वीडियो चाहिए तो आप मैसेज कर देना।